नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP PGT 2022 इतिहास Practice set 148 में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला Practice set 147 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी आप लोग पिछले 147 Practice set देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? दिया है R D Banerjee, K N Dikshit, M S Vats या बी ए स्मिथ। तो कौन जो है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, B A Smith, B A Smith. Question number दो है, गायत्री मंत्र किस पुस्तक में मिलता है? गायत्री मंत्र जो है किस पुस्तक में मिलता है? उपनिषद में, भगवत गीता, ऋग्वेद या यजुर्वेद में? तो गायत्री मंत्र जो मिलता है वह पुस्तक का नाम है या ग्रंथ का नाम है ऋग्वेद में। इसका राइट आंसर सी होगा, ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं? तो किस बौद्ध ग्रंथ में जो है संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं? दीघ निकाय, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक या विभाषा शास्त्र में। तो यहाँ पूछा है संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं, तो वो है विनय पिटक। इसका राइट आंसर बी सही होगा। इसमें संघ नियम जहां पूछे तो वहां विनय पिटक लगाइएगा इसमें, तो बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार है, बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी। तो बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों को प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा कहां पर दी गई थी, ये क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है। श्रावस्ती में, वैशाली में, राजगृह में या कुशीनगर में। इसका राइट आंसर बी सही होगा, कहां पर? वैशाली में। क्वेश्चन नंबर पांच है, निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? तो इनमें से कौन जो है सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? दिया है बारह अंग, बारह उपांग, चौदह पूर्व या चौदह उपपूर्व। तो इसमें चारों में से आपको सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कौन सा है? तो इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, यानी चौदह पूर्व सबसे जो है पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है, चौदह पूर्व, सी इसका राइट आंसर होगा इसमें।
क्वेश्चन नंबर छह है, भागवत धर्म का ज्ञात सर्वप्रथम अभिलेखी साक्ष्य है। भागवत धर्म का ज्ञात सर्वप्रथम अभिलेखी साक्ष्य है। समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति या गौतमी बलश्री का नासिक अभिलेख या बेसनगर का गरुड़ स्तंभ या धनदेव का अयोध्या अभिलेख। तो इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, बेसनगर का गरुड़ स्तंभ। यानी भागवत धर्म का ज्ञात सर्वप्रथम अभिलेखी साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो वो है बेसनगर का गरुड़ स्तंभ। सी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सात है, छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में सुक्तिमती राजधानी थी। तो सुक्तिमती किसकी राजधानी थी ये पूछा जा रहा है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में। सुक्तिमती पंचाल की, कुरु की, चेदी की या अवंती की। तो सुक्तिमती छठी शताब्दी ईसा पूर्व में किसकी राजधानी थी? तो ये थी चेदी की। इसका राइट आंसर सी होगा, चेदी। क्वेश्चन नंबर आठ है, सेंड्रोकोटस ने चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? सेंड्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? William Jones, B A Smith, R K Mukherjee या डी आर भंडारकर। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा ए विलियम जोन्स। तो विलियम जोन्स ने जो है सेंड्रोकोटस की समानता चंद्रगुप्त मौर्य से की है। तो ए इसमें राइट आंसर होगा विलियम जोन्स। क्वेश्चन नंबर नौ है, वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है। तो कौन सा स्रोत है जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है? दिया है दिव्यावदान, अर्थशास्त्र, इंडिका या अशोक शिलालेख। तो पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन के लिए प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो वह है इंडिका। इसमें राइट आंसर सी होगा, इंडिका। क्वेश्चन नंबर दस है, आज भी भारत में वेनसांग को याद करने का मुख्य कारण है। तो आज भी वेनसांग को भारत में याद किया जाता है, इसका मुख्य कारण क्या ये पूछा है? हर्ष के प्रति सम्मान या बौद्ध धर्म में आस्था या नालंदा में अध्ययन या सीयूकी की रचना। तो वेनसांग को भारत में याद करने का मुख्य कारण है वह है सीयूकी की रचना। सीयूकी की रचना की थी जिसमें भारत का पूरा वर्णन, जहां जहां भी भ्रमण किया, यात्रा किया, उसका पूरा वर्णन इसमें किया गया है सीयूकी की रचना में।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्राचीन भारत का निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण व्यापार केंद्र उस व्यापार मार्ग पर था जो कल्याण को बेगी से जोड़ता था? उस व्यापार मार्ग का नाम पूछा जा रहा है, क्या नाम था जो कल्याण को बेगी से जोड़ता था? दिया है टगर, त्रिपुरी, श्रीपुर या ताम्रलिप्ति। इसमें आपका राइट आंसर होगा ए टगर, टगर। क्वेश्चन नंबर बारह है, गोविंद चंद्र गहड़वाल की एक रानी कुमार देवी ने धर्मचक्र जीन विहार कहाँ बनवाया था? तो धर्मचक्र जीन विहार कहाँ पर बनवाया गया था? ये कुमार देवी द्वारा बनाया गया था, जो गोविंद चंद्र गढ़वाल की रानी थी। बोध गया में, कुशीनगर, राजगृह या सारनाथ में। इसका राइट आंसर डी सही होगा, सारनाथ में। कहाँ पर? सारनाथ में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन शासक पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध है? तो कौन सा शासक जो है पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध है? काफी हाईलाइट ये शासक थे राजपूत वंश के, पृथ्वीराज चौहान। इसमें देखिए तीन ऑप्शन है, पृथ्वीराज प्रथम, पृथ्वीराज द्वितीय, पृथ्वीराज तृतीय या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पृथ्वीराज चौहान के नाम से कौन से शासक प्रसिद्ध हुए थे? तो ये शासक थे पृथ्वीराज तृतीय, यानी पृथ्वीराज तृतीय को ही पृथ्वीराज चौहान के नाम से जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? ताजुद्दीन यदौल, कुतुबुद्दीन ऐबक, शमसुद्दीन इल्तुतमिश, नसरुद्दीन कुबाचा। इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो मोहम्मद गोरी ने जो है प्रथम अक्ता कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रदान किया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी? तो कौन सा मध्यकालीन शासक था जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी? अलाउद्दीन खिलजी, बलबन, फिरोज शाह तुगलक या मोहम्मद बिन तुगलक। इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्न नामों में से उसे चिन्हित करिए जो हुमायूं के भाइयों में से किसी का नाम नहीं था। दिया है कामरान, उस्मान, अस्करी, हिंदाल। तो कौन जो है हुमायूं चार भाई था और चारों भाइयों में तीन ऑप्शन दिए, एक कौन सा इसमें जो है सही नहीं है, यह हुमायूं का भाई नहीं था। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा बी उस्मान। उस्मान जो है हुमायूं का भाई नहीं था। इसके अलावा कमरान, अस्करी, हिंदाल और हुमायूं ये चार भाई थे।
उस्मान इसमें नहीं था, तो 20 का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? दिया है कुतुब मीनार, लोदी का मकबरा, हुमायूं का मकबरा या लाल किला। इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, हुमायूं का मकबरा। तो दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय फारसी वास्तुकला का शैली का उदाहरण है? तो वह है हुमायूं का मकबरा। क्वेश्चन नंबर 18 है, महात्मा गांधी एवं उनके विचारों से प्रभावित होने वाले प्रथम आदिवासी नेता थे। दिया है अलूरी सीताराम राजू, जोडानांग या झाप झाबकर बापा या रानी गाइडिनलियू। इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, जोडानाग या कहीं कहीं जोडनाग भी नाम दिया रहता है इनका। और ये मणिपुर के प्रथम आदिवासी स्वतंत्र सेनानी थे ये जोडानाग, जो गांधी जी उनके विचारों से काफ़ी प्रभावित थे ये। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को किसने भीख मांगने वाली संस्था यानी बोइंग बो, बेगिंग इंस्टीट्यूट कहा था? भीख मांगने वाली संस्था बेगिंग इंस्टीट्यूट कहा था। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को किसने कहा था? बीसी पाल ने, तिलक ने, अरविंद घोष ने या इनमें से कोई नहीं। इसमें आपका राइट आंसर होगा वह है तिलक, यानी बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को भीख मांगने वाली संस्था की उपमा दी थी। क्वेश्चन नंबर 20 है और अंतिम क्वेश्चन है, भारत की स्वाधीनता के समय महात्मा गांधी, तो भारत की स्वाधीनता के समय महात्मा गांधी कांग्रेस कार्यकारी समिति के सदस्य थे या कांग्रेस के सदस्य नहीं थे या कांग्रेस के अध्यक्ष थे या कांग्रेस के महासचिव थे। तो भारत की स्वाधीनता के समय महात्मा गांधी जो थे वो कांग्रेस के सदस्य नहीं थे। ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।